नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। I hope आप सारे बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। इस वीडियो में हम CGL 2022 के 12 दिसंबर 2nd Shift के मैथ्स का Solution करने वाले हैं। ठीक है, आपको सारे 40 शिफ्ट का Solution, 40 शिफ्ट में प्री का पेपर हुआ था, सबका solution SSC CGL 2022 solved papers playlist में मिल जाएगा। प्लेलिस्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, आप जरूर देखें। ठीक है, देखो कहा गया साइन स्क्वायर थीटा माइनस, अगर ये x square minus three x plus two होता तो आपके दो फैक्टर बनते एक्स माइनस वन, कौन कौन सा बनता, एक्स माइनस वन और इंटू एक्स माइनस टू, यही तो बन जाता, ये बराबर जीरो हो जाता। अगर x square minus three x plus two होता तो एक तो एक्स बराबर एक हो जाता और एक एक्स बराबर दो। एक्स की जगह पे क्या है, साइन थीटा, साइन थीटा बराबर एक, साइन थीटा बराबर दो। क्या थीटा जीरो से नब्बे के बीच है तो साइन थीटा बराबर दो पॉसिबल है, यानी कि ये ले नहीं सकते, यानी साइन थीटा बराबर वन, थीटा बराबर नब्बे डिग्री। एलसीएम कैसे निकालते हैं, आपको वन पॉइंट टू को लिख लेना है, बारह बटे दस लिख सकते हैं, बारह बटे दस को क्या लिख सकते हैं, छः बटे पाँच लिख सकते हैं, सिंपलेस्ट फॉर्म में कर लिया। टू पॉइंट सेवन को लिख सकते हैं सत्ताईस बटे दस, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब आपके पास दो फ्रैक्शंस हैं, ये और ये, इसका एलसीएम निकालना, अगर एलसीएम निकालना है तो अंश का एलसीएम छः, सत्ताईस का एलसीएम कितना हो गया, सत्ताईस दूना चौवन, और बटे हर का एच सी एफ यानी कि पाँच और दस का एच सी एफ यानी कि पाँच, चौवन में पाँच से डिवाइड करेंगे टेन पॉइंट एट आपका आंसर हो जाएगा। कहा गया कि रेडियस राइट सर्कुलर सिलेंडर की फोर टाइम्स है हाइट की, रेडियस जो है वो फोर टाइम्स है हाइट की। ठीक है, कहा गया अगर हाइट चौदह है, हाइट चौदह दे दी गई तो आपको वॉल्यूम बताना है सिलेंडर के लिए। सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, यानी बाईस बटे सात गुणे आर स्क्वायर, चौदह गुणे चौदह, छप्पन गुणे छप्पन, ठीक है, छप्पन गुणे छप्पन और गुणे एच चौदह, सात दूनी चौदह, यूनिट डिजिट से सॉल्व कर लो तो देखो छः दूनी बारह, छः बहत्तर दूना दो दूनी चार, यानी यूनिट डिजिट चार आपका आंसर आ गया। कहा गया rate of interest per annum क्या होगा सिंपल इंटरेस्ट पे, ताकि साढ़े आठ सौ, आठ सौ अस्सी रुपये नौ सौ तेरह हो जाए डेढ़ साल, आठ सौ अस्सी रुपये नौ सौ तेरह हो गया, कितना बढ़ा तैंतीस रुपये, तैंतीस रुपये आठ सौ अस्सी का कितना परसेंट है, तैंतीस बटे आठ सौ अस्सी गुणे में लगा देंगे सौ, एक जीरो कटा, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, ग्यारह तिया तैंतीस, तीस बटे आठ, तीस बटे आठ यानी कि लिख सकते हैं पंद्रह बटे चार, पंद्रह बटे चार परसेंट बढ़ा है धन, कितने सालों में, तीन बटे दो सालों में, तीन बटे दो सालों में पंद्रह बटे चार, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो जाएगा, बटे में तीन बटे दो लगा दो, दो से चार घटा दो, यानी पंद्रह बटे छः परसेंट, या हम कह सकते हैं पाँच बटे दो परसेंट, कितना हो जाएगा ढाई परसेंट। एक संख्या को पहले बीस परसेंट घटाया जाता है दूसरी संख्या पाने के लिए, फिर जो संख्या मिली उसको दो सौ परसेंट बढ़ा दिया जाता है थर्ड संख्या। अगर थर्ड संख्या और फर्स्ट संख्या के बीच का जो डिफरेंस है वो कितना परसेंट कम या ज़्यादा है सेकंड और थर्ड संख्या के डिफरेंस या डिफरेंस है। देखो आपको तीन संख्याएं किस प्रकार से प्राप्त करी गई हैं आपके लिए। देखो पहली संख्या सौ थी, इससे बीस परसेंट घटा के दूसरी संख्या मिली और इसको दो सौ percent increase by two hundred percent यानी कि ये दो सौ चालीस हो गई। दो सौ परसेंट से बढ़ाया जाता है, यानी कि आठ सौ थी तो दो सौ परसेंट यानी एक सौ अस्सी और जोड़ दिया गया, मतलब अस्सी थी तो एक सौ साठ और जोड़ दिया गया, यानी कि दो सौ चालीस कर दिया गया। अब कहा गया difference between third and first number, यानी कि इन दोनों का डिफरेंस कितना है एक सौ चालीस। ये कहा गया कितना परसेंट कम या ज़्यादा है difference between second and third, यानी इनके डिफरेंस से, इनका डिफरेंस कितना है एक सौ साठ। तो एक सौ चालीस एक सौ साठ से कितना कम या ज़्यादा है, आप कहें कितना कम है बीस, एक सौ साठ से एक सौ चालीस कितना कम है बीस, यानी बीस एक सौ साठ का कितना परसेंट है एक बटे आठ, यानी कि साढ़े बारह परसेंट कम। कहा गया any six digit number that is formed by repeating a three digit number is always divisible. हमेशा याद रखना X Y Z, X Y Z, छः अंकों की संख्या होनी चाहिए और तीन डिजिट को रिपीट कर दिया जाए। छः अंकों की संख्या होनी चाहिए और तीन तीन अंकों को देखो एक्स वाई जेड था, फिर इसी ऑर्डर में एक्स वाई जेड लिख दिया गया, ए बी सी होता और फिर इसी ऑर्डर में ए बी सी लिख दिया जाता। तो ये संख्या हमेशा किससे डिविजिबल होती है, एक हज़ार एक से डिविजिबल होती है। किससे डिविजिबल होती है, एक हज़ार एक से डिविजिबल होती है, यानी कि तीन सात और ग्यारह, सात ग्यारह तेरह तीनों से डिविजिबल होती है। यानी कि अगर ये संख्या सात ग्यारह और तेरह, देखो कि मैं क्या कहना चाहता हूँ कि अगर कोई तीन संख्याएं लिखी हैं एक्स वाई जेड और उसके बगल में फिर एक्स वाई जेड लिख दो, यानी छः अंकों की संख्या बना दो इस प्रकार से कि पहले तीन डिजिट लास्ट टू तीन डिजिट दोनों सेम रहे, मतलब रिपीट हो रहे हैं। तो आपको बताना है कि वो संख्या किससे डिविजिबल होगी, तो आप कहेंगे सात से डिविजिबल होगी, ग्यारह से और तेरह तीनों से डिविजिबल होगी। और अगर कोई संख्या सात और ग्यारह और तेरह तीनों से डिविजिबल है तो इनके प्रोडक्ट यानी एक हज़ार एक से भी डिविजिबल होगी। एक टीवी का मूल्य चौदह हज़ार पाँच सौ लिखा जाता है, इसको दस हज़ार रुपये पे बेचा जाता है दो डिस्काउंट के बाद। देखो चौदह हज़ार पाँच सौ की टीवी थी, ठीक है, चौदह हज़ार पाँच सौ की टीवी थी, हमने दस हज़ार का बेच दिया, यानी कितने का डिस्काउंट दिया, पैंतालीस सौ का। पैंतालीस सौ इसका कितना परसेंट है, आप कहेंगे साढ़े चार सौ बटे इतना, यानी पाँच से काट देंगे नौ सौ बटे ये कितना हो जाएगा उनतीस, लगभग तीस परसेंट, लगभग तीस परसेंट का डिस्काउंट मिला है। पहला डिस्काउंट परसेंटेज दस है तो दूसरा पूछा गया, आप कहेंगे एक्स प्लस टेन और minus x by ten is equal to तीस, यानी रिजल्टेंट एक्स और टेन का रिजल्टेंट तीस है। तो यहाँ से आपका हो गया नाइन एक्स बाई टेन बराबर बीस, यानी कि एक्स बराबर कितना हो गया दो सौ बटे नौ, दो सौ बटे नौ कितना हो जाएगा लगभग नौ तिया नौ दूनी अट्ठारह और नौ तिया सत्ताईस, लगभग तेईस परसेंट। या फिर ऐसे कर सकते थे, आपने कहा चौदह हज़ार पाँच सौ का था टीवी, ठीक है, दस परसेंट का डिस्काउंट दिया गया, यानी इसके नौ बटे दस का बचा। फिर कहा गया एक्स परसेंट का और डिस्काउंट दिया गया, यानी सौ माइनस एक्स बटे सौ का, और ये टीवी जो बची वो कितने की हो गई दस हज़ार की। तो यहाँ से दो जीरो से ये जीरो कट जाता और ये जीरो कट जाता। अब आपका बचा कितना, इसको सॉल्व कर लेते, पाँच से काटते उनतीस हो जाता, पाँच से काटते ये दो हज़ार हो जाता। अब उनतीस गुणे नौ इंटू सौ माइनस एक्स बराबर बीस हज़ार, तो आपको एक्स सॉल्व करना। A plus one by A पाँच, तो A cube plus one upon cube, पाँच का क्यूब माइनस तीन इंटू पाँच। एक ट्राइंगल का एरिया दिया गया और साइड का रेशियो दिया गया, छः आठ दस की अगर रेशियो में साइड है तो वो कैसा ट्राइंगल हो जाएगा, राइट एंगल, क्योंकि ट्रिपलेट बनाएंगे। और राइट एंगल ट्राइंगल के लिए अगर ये छः है, ये आठ है, यानी छः एक्स और आठ एक्स, तो इसका एरिया कितना हो जाएगा half into six x into eight x, यानी ट्वेंटी फोर एक्स स्क्वायर। और ट्वेंटी फोर एक्स स्क्वायर कितना है छियानबे, यानी कि एक्स स्क्वायर चार, यानी एक्स बराबर दो। अब एक्स बराबर दो हो गया, छः आठ चौदह दस चौबीस, छः आठ चौदह दस चौबीस, आपका कितना हो गया चौबीस एक्स, चौबीस एक्स कितना हो जाएगा फोर्टी एट। एक कोन फ्रस्टम दिया गया जिसकी आपको दिया गया क्या रेडियाई सात सेंटीमीटर हाई है और पाँच, मतलब देखो फ्रस्टम है जो सात सेंटीमीटर ऊंचा है और उसकी आधार की त्रिज्या तीन और पाँच है, ये तीन और पाँच है और ये इसकी हाइट दी गई सात। तो आपको वॉल्यूम बताना। देखो वॉल्यूम जो होता है कोन फ्रस्टम के लिए यानी शंकु छिन्नक के लिए कितना होता है पाई, यानी बाईस बटे सात गुणे आर स्क्वायर यानी कि पाँच का स्क्वायर पच्चीस, लिख लेना formula, plus small R square यानी तीन का स्क्वायर नौ, प्लस आर इंटू आर यानी कि पंद्रह इंटू एच सात, ये बराबर कितना होगा सॉल्व करना है, ये कटा ये कटा, ठीक है। अब आपको इसी को निकाल लेना है, पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। अब आपको कहा क्या वॉल्यूम निकालना था तो बाईस गुणे पच्चीस नौ चौंतीस और पंद्रह उनचास, ठीक है, कितना हो गया भैया, और एक बटे तीन गोल लगाएगा, एक बटे तीन पाई होता है तो एक बटे तीन भी लगा लेना, सॉल्व कर लो। तो तीन से काटो ये सोलह दशमलव तीन तीन हो जाएगा, गुणा कर दो बाईस तिया छाछठ हासिल आई छः, बाईस तिया छाछठ छः बहत्तर और बाईस छक्के एक सौ बत्तीस और एक सौ बत्तीस और सात एक सौ उनतालीस हासिल आई तेरह, बाईस इक्यानवे बाईस तेरह पैंतीस, तो आपका इतना आंसर हो जाएगा। क्लियर। तो फॉर्मूला क्या होता है, pi R square plus R square plus R R into H बटे तीन। कहा गया एक बोट है सर्टेन डिस्टेंस स्ट्रीम के अगेंस्ट नौ घंटे छत्तीस मिनट में कवर करती है, सेम डिस्टेंस को अगर अलोंग द स्ट्रीम करे तो छः घंटे में। रेशियो ऑफ बोट की स्पीड और स्ट्रीम की स्पीड का रेशियो। देखो अगर मैं बात करूं कि डाउन स्ट्रीम जाती है, डाउन स्ट्रीम जाती है तो कितना घंटा लगता है, छः घंटे। डाउन स्ट्रीम कितना होता है, बोट की स्पीड प्लस स्ट्रीम की स्पीड, ठीक है, और बोट की स्पीड प्लस स्ट्रीम, और अप स्ट्रीम कितना होता है, बोट की स्पीड माइनस स्ट्रीम की स्पीड। आपको पता है कि जो चाल का अनुपात होता है वो लगे समय के अनुपात का उल्टा होता है। तो आपको पता है धारा की दिशा में कितना टाइम लगता है, धारा की दिशा में कितना टाइम लगता है, छः घंटे का, तो छः घंटे नीचे चला जाएगा। और नौ घंटे छत्तीस मिनट यानी कि नौ सही तीन बटे पाँच घंटे यानी कि अड़तालीस बटे पाँच घंटे पाँच नीचे चला जाएगा, ये रेशियो दिया गया। अब यहाँ से आप सॉल्व कर सकते हैं, छः से कटा आठ, कंपोनेंडो डिविडेंडो लगा दो तो जोड़ोगे टू बी, घटाओगे टू एस, आठ पाँच तेरह, आठ पाँच तेरह बटे आठ माइनस पाँच तीन, तो बोट की स्पीड और स्ट्रीम की स्पीड का रेशियो तेरह अनुपात तीन। ये पता है ना कि चालों का अनुपात अगर एस वन एस टू है तो उनके द्वारा लिए गए टाइम का अनुपात टी टू बटे टी वन होगा। मतलब ऐसे अगर एस वन बटे एस टू आपको टाइम का रेशियो दिया जाए, स्पीड का रेशियो पूछा जाए तो पलट के रेशियो निकालना। जैसे ए का ए टी वन टाइम लेता है, बी टी टू टाइम लेता है, तो उनकी जो स्पीड का रेशियो होगा टी टू बटे टी वन। अगर राजू, शोभ और मोहन पंद्रह, बीस और पच्चीस दिन में कर सकते हैं, अगर एक साथ काम अल्टरनेट डे पे काम करें तो पंद्रह, बीस और पच्चीस का एलसीएम ले लो, कितना हो जाएगा तीन सौ।
ये एक करता है बीस, एक करता है पंद्रह यूनिट और एक करता है बारह यूनिट। अब अल्टरनेट डे करते हैं, यानी एक दिन या एक दिन या एक दिन है, ठीक है। यानी कि तीन दिन में कितना काम हो रहा है, तीन दिन में काम हो रहा है बीस, पंद्रह और बारह, यानी कि बीस और ये सैंतालीस काम हो रहा है। तीन दिन में सैंतालीस काम, यानी कि हमें पहुंचना है यहाँ तक, यानी कि छः से गुणा कर दो, यानी कि अट्ठारह दिन में कितना हो जाएगा, सैंतालीस गुणे छः, यानी छः सत्ते बयालीस, छः चौको चौबीस, चार, दो सौ बयासी यूनिट हो चुका है। अब बचा अट्ठारह यूनिट, छः दिन अट्ठारह दिन काम हो चुका है, अट्ठारह दिन में दो सौ बयासी बयासी यूनिट। अब उन्नीसवें दिन कौन जाएगा, ए भाई साहब, ये करते कितना है बीस, करना कितना है अठारह, यानी अठारह बटे बीस यानी नौ बटे दस दिन और लगेंगे। तो टोटल दिन कितना लगा, अठारह से ही नौ बटे दस दिन। लो भैया देखो, आप एक चीज़ नोटिस करोगे, जहाँ जहाँ पे बी आ रहा है वहाँ पे निगेटिव आ रहा है और बाकी सब देखो परफेक्ट चल रहा है, तो यानी कि बी को निगेटिव करके बाकी सबका पॉजिटिव रख के स्क्वायर लगा दो, क्योंकि ये स्क्वायर है। तो आपको क्या काम नोटिस करना है कि जहाँ जहाँ पे बी आ रहा है वहाँ पे निगेटिव है, ऐसा कोई टर्म ढूंढो जिसके आने से जहाँ वो आता है वो निगेटिव कर देता है, ठीक है। तो उसका माइनस करेंगे, बाकी सबका प्लस करके। एक जीप है तीन सौ किलोमीटर साठ से जाती है, तीस से वापस आती है। एवरेज स्पीड क्या होती है, अगर कोई ए दूरी, मतलब कोई भी दूरी अगर ए स्पीड से जाता है और बी स्पीड से वापस आता है तो वहाँ पे एवरेज स्पीड होता है two A B upon A plus B. तो हो गया two into sixty into thirty यानी एटीन हंड्रेड बटे sixty into plus thirty ninety, ninety से बीस, बीस दूना चालीस। ये आपको दिया गया नंबर ऑफ पीपल अलग अलग स्टेट में, कहा गया एवरेज कितना है, जोड़ डालो, पाँच चार नौ चार तेरह हासिल आई एक, आठ एक नौ नौ अट्ठारह चार बाईस सात उनतीस के नौ हासिल आई दो, पाँच सात चार ग्यारह चार पंद्रह पाँच बीस चार चौबीस। एवरेज निकालना है तो कितने स्टेट हैं, पाँच, डिवाइड कर दो, पाँच चौको बीस, पाँच नौ पैंतालीस, पाँच पाँच अट्ठे पॉइंट छः, क्लियर। एक आदमी और उसके बेटे की एवरेज आयु, यानी कि आदमी बाप और बेटा मैं लिख रहा हूँ, बाप और सन की एवरेज आयु अगर पचपन है तो उनकी कुल आयु एक सौ दस। कहा गया उनकी एज का रेशियो सात अनुपात चार है, यानी सात है या चार है, यानी सात प्लस चार ग्यारह बराबर एक सौ दस, एक रेशियो बराबर दस, यानी कि बाप की आयु सत्तर बेटे की आयु चालीस। तो कहा गया उनकी आयु का अनुपात छः साल बाद ये हो जाएंगे छिहत्तर के, हो जाएंगे छियालीस के, अनुपात अड़तीस अनुपात तेईस। A B C right angle triangle है, टेन ए बराबर तीन बटे चार, ये ए है, बी पे राइट एंगल है, सी है, ये तीन है, ये चार है, तो ये कितना हो जाएगा पाँच हो जाएगा। साइन ए कितना हो जाएगा भैया, साइन ए तीन बटे पाँच, साइन बी, साइन बी कितना हो जाएगा एक, यानी तीन बटे पाँच प्लस एक प्लस ये कितना लिखा हुआ है, कितना लिखा हुआ है, <coughs> साइन सी कितना हो जाएगा चार बटे पाँच, तो तीन चार सात और ये पाँच बटे पाँच समझ लो लिखा है, पाँच बारह बटे पाँच। देखो कहा गया एक बेईमान दुकानदार है, वो अपने वस्तुओं को कॉस्ट प्राइस पे बेचता है, लेकिन फॉल्स फॉल्स वेट यूज करता है, यानी कि गलत वजन यूज करता है, और उससे उसे प्रॉफिट होता है पंद्रह परसेंट का। तो आपको बताना है कितना किलोग्राम का वाट यूज करता है। देखो समझो बात को, अगर वो कहता है कि भैया हज़ार रुपये में हज़ार ग्राम वो खरीदा, यानी एक ग्राम का क्रय मूल्य एक, अब पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट मतलब पंद्रह परसेंट का फ़ायदा कमाना है, यानी उसे बेचना चाहिए हज़ार ग्राम कितने में, पंद्रह सौ रुपये में, ए, आ, कितना, एक एक पाँच जीरो में, ग्यारह सौ पचास रुपये में। एक बात बताओ, उसे पंद्रह परसेंट का डिस मतलब क्या चाहिए, प्रॉफिट चाहिए, यानी कि उसे हज़ार ग्राम बेचना चाहिए ग्यारह सौ पचास रुपये। लेकिन वो क्या काम करता है कि वो क्रय मूल्य पे ही बेचता है। हमने कहा कि हज़ार ग्राम, हमने ध्यान से समझो, शॉर्ट ट्रिक बता दूंगा पहले। अगर एक ग्राम एक रुपये का था तो अगर उसे पंद्रह परसेंट प्रॉफिट चाहिए, यानी एक पॉइंट एक पाँच में बेचना है। उसने हज़ार ग्राम खरीदा था, या कहो एक ही ग्राम खरीदा था, या एक किलोग्राम खरीदा था, एक किलोग्राम उसने एक रुपये का खरीदा था, तो वो बेचना चाहता है एक पॉइंट एक पाँच में। लेकिन वो कह रहा है एक पॉइंट एक पाँच नहीं बेचूंगा, मैं बेचूंगा उसी क्रय मूल्य पे ही और मुझे प्रॉफिट चाहिए, तो वजन कम करना पड़ेगा। अब आप बताओ एक पॉइंट एक पाँच के भाव से एक रुपये में कितना किलोग्राम मिलेगा, एक इतना किलोग्राम। समझ आए? समझो बात को। हमने कहा एक रुपये में एक किलोग्राम उसने खरीदा, ठीक है, उसे चाहिए पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट, यानी एक किलोग्राम उसे वन पॉइंट वन फाइव में बेचना चाहिए। लेकिन वो कहता है भैया हम वन पॉइंट वन फाइव नहीं लिखेंगे, हम वजन में काट लेंगे, लेकिन वो प्राइस उतना ही रखेंगे। यानी एक रुपये में आप देखो कितना वजन वो दे ताकि उसका इसी रेट पे बिके। तो आप कहेंगे अगर एक किलोग्राम का मूल्य एक पॉइंट एक पाँच रुपये है तो एक रुपये में कितना किलोग्राम मिलेगा, एक बटे एक पॉइंट एक पाँच। तो आप सॉल्व कर लो कितना ग्राम आएगा। आप कहेंगे यहाँ पे लगाएंगे दो जीरो, इतना सौ बटे एक सौ पंद्रह। तो सॉल्व कर लो, पाँच से कटेगा बीस हो जाएगा, पाँच से कटेगा तेईस हो जाएगा, तेईस से डिवाइड करेंगे जीरो पॉइंट पॉइंट लगेगा दो सौ हो जाएगा, तेईस अट्ठे एक सौ चौरासी, सोलह बचेगा, सोलह एक सौ साठ होगा, तेईस छक्के एक सौ अड़तीस, एक सौ अड़तीस और ये आ, कितना हो जाएगा, तेईस सत्ते एक सौ इकसठ कर दो ना, लगभग जीरो पॉइंट आठ सात किलोग्राम मिलेगा। यानी कि उसे क्या काम करना है, जीरो पॉइंट आठ सात किलोग्राम बेचना पड़ेगा, यानी आठ सौ सत्तर ग्राम बेच सकता है वो अगर प्रॉफिट चाहिए। यानी आपको समझना ये है कि उसने, आप ऐसे समझो, अगर पूछा जाए कि वो कॉस्ट प्राइस पे बेचना चाहता है, इतने परसेंट का प्रॉफिट लेना चाहता है, तो कितने में बेचना पड़ेगा, तो कितना किलोग्राम बेचना पड़ेगा या कितने का वाट यूज करना पड़ेगा, तो आप लिखेंगे कि हंड्रेड प्लस प्रॉफिट और इसको हंड्रेड में डिवाइड कर देंगे, हमेशा ये याद रखना, यानी सौ बटे एक सौ पंद्रह इतना ग्राम अगर यूज करेगा, सौ बटे एक सौ पंद्रह ग्राम का वाट बेचते टाइम यूज करेगा तो उसे पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट। क्या कहा गया, ये डिफरेंट स्टेट्स का पॉपुलेशन दिया गया, ठीक है, अलग अलग परसेंटेज में, और फिर उसके बाद मेल फीमेल का रेशियो दिया गया। अब आपको दिख रहा होगा प्रश्न में क्या पूछा गया, कहा गया what was the number of males in Bihar, Bihar में उन्नीस सौ अट्ठानवे में कितने मेल थे। देखो पहले बिहार पे फोकस करो, बिहार में ग्यारह परसेंट टोटल जनसंख्या इतनी थी, इसका ग्यारह परसेंट यानी कि तीन दो सात छः जीरो जीरो गुणे ग्यारह, इतनी बिहार की जनसंख्या थी। और बिहार में आपको पूछा गया मेल की संख्या, तो बिहार में जो मेल और फीमेल का अनुपात था, मेल थे तीन और फीमेल थी चार, यानी कि तीन बटे सात हिस्सा इसका मेल थे।
बस सॉल्व कर लो। तो सात से काटोगे सात चौको अट्ठाईस, चार सैंतालीस, सात छः बयालीस, सात अट्ठे छप्पन, डुअल जीरो, तैंतीस से गुणा करना है तो ग्यारह से गुणा करो, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, ग्यारह छक्के छाछठ, आठ चौहत्तर, ग्यारह चौको चौवालीस और सात इक्यावन, इसमें तीन से और गुणा कर दो तो तीन जीरो जीरो, तीन अट्ठे चौबीस, तीन चौको बारह, दो चौदह, तीन का नम तीन एक चार, तीन पच्चीस पंद्रह, इतनी जनसंख्या थी। राम भजो जी, राम भजो जी, कितना आसान प्रश्न है। X by eight plus eight by, अच्छा प्रश्न है। एक्स बाई एट को अगर हम एक्स ए, ए जूम करें तो ये लिखा हुआ A plus one by A is equal to one. तो आपसे आप एक बात बताओ, A plus one by A अगर एक है तो आप एक काम कह सकते हैं, तो आप कहेंगे कि हमने ए बराबर क्या माना है, एक्स बटे ए, ठीक है। अब हमें निकालना क्या है, एक्स क्यूब। अब हम क्या काम करते हैं, यहाँ से क्या निकाल लेते हैं, ए का क्यूब निकाल लेते हैं, ए का क्यूब। अब एक बात बताओ, ए स्क्वायर प्लस वन बराबर ए हो गया, या ए को इधर ले आओ तो ए स्क्वायर बराबर zero, A square plus A minus one बराबर जीरो। तो आप कह सकते हैं कि अगर ए प्लस वन से दोनों पक्षों में गुणा कर दिया जाए तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, इधर तो जीरो ही रहेगा। और ए प्लस वन देखो, A plus B into A square plus B square minus A B क्या होता है, A cube plus B cube, यानी लिखा ए क्यूब प्लस वन का क्यूब बराबर जीरो, यानी ए क्यूब बराबर माइनस। अगर A plus one by A बराबर एक हो तो ए क्यूब बराबर माइनस है। ए क्यूब है क्या, एक्स बटे आठ का होल क्यूब, यानी एक्स क्यूब बटे पाँच सौ बारह, एक्स क्यूब बटे पाँच सौ बारह बराबर माइनस एक, तो एक्स क्यूब बराबर माइनस पाँच सौ बारह। कोकोनट ट्री है जो स्विंग करता है, स्विंग करता है मतलब ऐसे ट्री खड़ा था, ये देखो ऐसे खड़ा था, अब वो क्या काम करता है, ऐसे जाता है और फिर ऐसे जाता है, पेड़ ऐसे ऐसे दोनों साइड में झुकते नहीं है, हवा चलती है तो ऐसे पेड़ जाता है, ऐसे जाता है, ऐसे जाता है, ऐसे जाता है, ऐसे जाता है, या यहाँ तक जाता है। तो कहा गया कि जो टॉप है यानी कि ये हिस्सा, ये चौवालीस मीटर की दूरी इतनी कवर करता है, और चौवालीस मीटर की दूरी कवर करने में ये कितने डिग्री का एंगल कवर करता है, अट्ठारह डिग्री का। तो आपको बताना है कि ट्री की ऊंचाई कितनी है, यानी अब ट्री की ऊंचाई यही तो हो जाएगी, ये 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 सब ट्री एक ही ट्री तो है, यानी आपको बेसिकली इस क्वेश्चन को अगर दूसरे ढंग से देखा जाए, एक चाप है जिसकी लंबाई चौवालीस मीटर, एक आर्क है जिसकी लंबाई चौवालीस मीटर, वो सेंटर पे अट्ठारह डिग्री का कोण बनाना है, तो आपको रेडियस निकालनी। क्लियर क्लियर हो गया। अब एक बात बताओ, अट्ठारह डिग्री का कोण कितना है, अट्ठारह डिग्री पे कोण कितना है, चौवालीस मीटर का, ठीक है। तो तीन सौ साठ डिग्री पे कितना हो जाएगा, आठ सौ अस्सी मीटर का, तीन सौ साठ डिग्री। और तीन सौ साठ डिग्री पे कितना कोण बन जाएगा, पूरी परिधि के बराबर, यानी टू पाई आर बराबर दिया गया, टू पाई आर बराबर आठ सौ अस्सी। टू पाई कितना होता है, चौवालीस बटे सात, चौवालीस से कटेगा तो बीस सत्ते एक सौ चालीस, यानी रेडियस बराबर एक सौ चालीस मीटर हो जाएगा। टू पाई आर आठ सौ अस्सी, तो आर बराबर क्या कहा गया, कहा गया ये आपको दिखाता है कंपनी और ईयर्स में एक्सपोर्ट, ठीक है। कहा गया which of the following years has the highest export, highest export किस साल में था, तो आप तीनों को जोड़ते रहो, सबसे ज़्यादा पूछा गया। तो देखो चार तीन सात पाँच बारह यहाँ पे है, पाँच चार नौ तीन बारह बराबर है, चार चार आठ दो दस, पाँच दो सात एक आठ, दो चार छः, तो यानी कि दो हज़ार अठारह और उन्नीस में बराबर है।
कहा गया सी वन और सी टू दो सर्कल के सेंटर्स हों और आर वन आर टू उनकी रेडियाई हों, इस प्रकार से हो कि इनका जो सेंटर के बीच की दूरी है यानी सी वन से सी टू के बीच की दूरी वो उनके रेडियस के सम के बराबर हो जाए। तो आप पूछे, देखो आप एक बात समझना कि अगर दो सर्कल टच करते हैं, दो सर्कल टच करते हैं तभी उनके केंद्रों के बीच की दूरी उनकी रेडियाई के सम के यानी उनकी त्रिज्याओं के योग के बराबर होगी। और अगर ऐसा केस बनता है तो मैंने आपको बता रखा है कि वो उसकी कितनी कॉमन टेंजेंट होगी, तीन, एक हो गई, दो हो गई और तीसरी हो गई। समझ आ गया? देखो इसमें तो कुछ था ही नहीं, वन माइनस साइन थीटा से ऊपर नीचे गुणा करना था, वन प्लस साइन थीटा लिखा हुआ, वन माइनस साइन थीटा से कर दो गुणा, वन माइनस साइन थीटा से, तो नीचे हो जाएगा cos theta into one minus sine theta. बोलो क्लियर है? One plus sine theta into one minus sine theta कितना, one minus sine square theta, यानी लिखा हुआ है कॉस स्क्वायर थीटा लिखा हुआ है। और कॉस स्क्वायर थीटा बटे कॉस थीटा क्या होता है भैया, क्या होता है, इससे इसकी पावर कट जाएगी, आपका आंसर आ जाएगा। देखो कहा गया number of lectures, lecturers required, आपको अलग अलग कंपनियों के लिए अलग अलग <laughs> स्टेट्स के लिए नंबर ऑफ लेक्चरर्स रिक्वायर्ड दिया। कहा गया if thirty five percent of lectures lecturers recruited in B in two thousand twenty one were male, तो आपको फीमेल बताना। आपको कहा गया 2021 में, 2021 में स्टेट बी में यानी कि ये वाला रिक्रूट किए गए 2021 में स्टेट बी में रिक्रूट किए गए, यानी कितने रिक्रूट किए गए, पचपन लेक्चरर्स में से 35% क्या थे, 35% क्या थे, 35% क्या थे, 35% थे मेल। तो फीमेल की संख्या बतानी, यानी फीमेल कितनी हो जाएगी, पैंसठ परसेंट, पचपन गुणे पैंसठ लगा दो तो ये पचपन गुणे पचपन पच्चीस दो सौ पचहत्तर, हासिल आएगी सत्ताईस, पचपन छक्के तीन सौ तीस और सत्ताईस तीन सौ सत्तावन, इतने हो जाएंगे। क्लियर? आई होप आपको सारे प्रश्न समझ में आ गए। अगर समझ में आया वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो।